चदरपुर में एक नावालिक बच्ची के साथ घर में घुसकर छेड़ छाड़ हुई जानकारी मिलने पर जब परीजन पुलिस थाने पहुचे तो काफी देर तक पुलिस ने उनकी रिपोर्ट ही नहीं लिखी विदायक के धरने पर बैठने के बाद पुलिस ने रिपोर्ट लिखी और फिर कारवाई शुरू की कुछी घंटे बाद पुलिस ने आरूपी को पकड़ लिया चदरपुर की महाराजपूर थानचेत्र में मनकारी से एक नाबालिक बच्ची के साथ छेड़चाड का मामला सामने आया है चोवन वर्षी माता दिन सोनी ने घर में घुसकर बच्ची के साथ छेड़चाड की मौका मिलते ही बच्ची वहां से भाग निकली और उसने अपने परीजनों को घटना के बारे में बताया उसके बाद परीजन रिपोर्ट लिखवाने थाने पहुचे तो काफी देर तक उनकी रिपोर्ट नहीं लिखी गई इस बासे नाराज महाराजपूर के विधायक नीरज दिख्षित थाने के सामने धरने पर बैठ गया आरोपी के विरुद्ध छेडचाड और पॉसकोईट के तहत मामला दर्च कर लिया गया है चंद घंडों के मर्शकत के बाद आरोपी को गिरफतार कर लिया गया यह महाराजपूर थाना अंतरकत एक प्रक्रण है जिसमें एक नावालिक बालिका के साथ एक पचास वरिशी आरोपी ने चेडचाड की गटना कारित की थी इस पे थाना महाराजपूर द्वारा तुरेट कारवाई करते हुए फाई आर करके और शीग्र छेगंटे के अंद आप देख रहे हैं दखल नियूज